Dharmendra का स्टेज पर आना ही व्हिसलिंग और तालियों की गूंज के साथ हुआ। धर्म जी जब भी बात करते हैं दिल से बात करते हैं, शेर व शायरी का जो उनका अंदाज है वो यहाँ भी नजर आया। लेकिन क्या आपको पता है कि उन्होंने किस बात पर कहा कि ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है? उन्हीं से सुन लेते हैं।
बहुत मज़ा आया, दोनों ने बहुत अच्छा। <laughs> नहीं, पिक्चर की बात कर रहा हूँ
धर्म जी, आपको ऑडियंस के रिएक्शन देखने चाहिए हॉल्स में वो वाले सीन पे।
मैं। बाई चांस जा नहीं सका प्रीमियर में, बट I am, मुझे लोगों की बहुत से मैसेज आ रहे हैं कि धर्म जी आपने ऐसा ऐसा। मैंने यार ये तो मेरे दाएं हाथ का काम है, कुछ बाएं हाथ से करवाना हो वो भी करवा लो। <laughs> और मुझे कहा करण ने कि बाजी जो आप हैं वही रहना। मैं सोचता रहा यार,
ये आप प्राइवेट बातें क्यों बाहर बोल रहे हो धर्म जी?
नहीं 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 नहीं। अब मैं बॉबी को बताया मैंने, good story and God is great. और मुझे भी जब जब मौका मिलता है छक्का मार देता हूँ। देर से आता हूँ लेकिन आता हूँ तो आप लोगों ने जो दिलों में जगह दे रखी है मुझे, ये मैं जाने नहीं दूंगा बच्चों।
हाँ।
इसे बनाए रखूँगा, ऐसे ही बनाए रखूँगा, क्योंकि मुझे बनना नहीं आता। मैं हकीकत हूँ, जो दिल में है मन में है वो कह देता हूँ, और मोहब्बत से बढ़कर कुछ नहीं। कि मोहब्बत आपकी न देती रोशनी गर मेरे नाम को, कैसे बनता धर्म मैं आपका, पहुँचता कैसे इस मकाम को।